नमस्कार फ्रेंड, Shrimatiji ki Rasoi Lifestyle में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड, आप सभी को गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? तो फ्रेंड, आज मैं सुबह का अपना पूरा घर का काम करके नहा धो करके आ चुकी हूँ और मैं अब जा रही हूँ किचन में। तो किचन में जा कर के कुछ नया रेसिपी बना करके आप लोगों को दिखाऊंगी और शेयर करूंगी। तो फ्रेंड, अभी मैं किचन में आ चुकी हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने बथुआ लिया था मार्केट से, तो बहुत अच्छी तरह से इसे धुल लिया है तीन चार पानी से। अब मैं इसे कट करके और आपको एक रेसिपी बना के दिखाती हूँ। तो बथुआ मैंने कट कर लिया फ्रेंड, तो आप देख सकते हैं मैंने इसे उबाल, उबालने के लिए रख दिया है गैस के ऊपर। तो एक उबाल करके इसे मैं आपको रेसिपी बना के दिखाती हूँ। तो फ्रेंड, इधर मैंने आटा लिया है और मेरा बथुआ भी एक उबाल उबल चुका है। तो मैंने गैस बंद कर दिया और मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैं बथुआ इसी तरह से पका करके रख ली हूँ। तो पक चुका है हल्का सा। अब मैं आटे में डाल देती हूँ बथुआ। और इसमें देखिए थोड़ा मसाले, जीरा, लाल मिर्च और हल्दी पाउडर इसे डाल करके अच्छी तरह से मैं इसे गूँथ लूँगी। तो मेरा बथुआ का रेसिपी आपको अच्छा लगेगा तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिए फ्रेंड, बहुत अच्छा बनता है। तो मैं आपको पराठा बना के दिखाती हूँ। इसमें मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। इस तरह से बहुत अच्छी तरह से इसे मैं गूँथ लूँगी और गूँथ करके फिर आपको दिखाती हूँ। तो आपको उबाला हुआ बथुआ में ही आपका आटा गुथ जाता है। अगर थोड़ा सा पानी आपको लगता है तो ऊपर से आप पानी ले सकते हैं, या तो बथुए का जो पानी है उबाला हुआ वही डाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, मेरा आटा अच्छी तरह से गूँथ के मैंने ले लिया है और थोड़ी देर दस मिनट रेस्ट के लिए रख दिया। अब मैं पराठा बनाने जा रही हूँ। तो देखिए हमारा इस तरह से आटा सेट हो चुका है। अब मैं लोई काट करके पराठा बनाने जा रही हूँ। तो आप देखिए इस तरह से बथुआ का पराठा बनाती हूँ मैं। और बहुत ही टेस्टी आता है फ्रेंड, आप लोग भी एक बार ट्राई करिए, बहुत अच्छा बनता है।
बथुए के सीज़न बहुत अच्छा आया हुआ है, इस समय अच्छा अच्छा हरी हरी सब्ज़ियाँ आई हैं तो बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे किसी भी सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं, घर में गोभी, आलू जो भी सब्ज़ी है आपके पास उसके साथ खा सकते हैं, बहुत टेस्टी आता है। और ऐसे भी आप चाय के साथ बना के खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है कि उसमें नमक, तेल, जीरा, हल्दी, मिर्ची सब डाला हुआ है तो बहुत ही टेस्टी पराठा बनता है फ्रेंड। तो एक बार आप लोग भी ट्राई करिए, अगर आपको अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और हमारे चैनल पर कोई न्यू फ्रेंड है तो लाइक और सब्सक्राइब करें और कमेंट करें फ्रेंड। और कैसा बना है आप लोग ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड, आजकल मैं थोड़ा कुछ रेसिपी नहीं डाल पा रही हूँ, गाँव में आई हूँ तो बहुत ठंडी भी है और कुछ न कुछ ऐसा काम निकल जाता है कि वीडियो भी बहुत ही कम बना पा रही हूँ। बस हमारा शौक़ है, इसलिए मैं अपनी रेसिपी को डालती जाती हूँ, दिखाती जाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, एक पराठा हमारा बन चुका है, दूसरा मैंने डाल दिया है। इसी तरह से मैं सारे पराठे को सेक लूँगी। तो बहुत टेस्टी पराठा बनता है फ्रेंड बथुए का, और बथुए का साग भी बनता है। तो थोड़ा बस सा जो मैंने उबाल के रखा है उसे मैं शाम को अपने लिए साग भी बनाऊँगी। आधा से ज़्यादा मैंने आटे में डाल करके इसका पराठा बना दिया है फ्रेंड। तो देख सकते हैं दूसरा भी पराठा तैयार हो चुका है, तीसरा भी तवे पे डाल दिया है। तो इसी तरह से फ्रेंड मैं आपको सारे पराठे बना करके दिखाऊंगी। तो देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से मेरे सारे पराठे बनके तैयार हो चुके हैं। अब मैं लगाने जा रही हूँ थाली, क्योंकि मेरा और भी खाना बन चुका है, सब्जी बन चुकी है फ्रेंड। तो मिस्टर को थाली लगा के दे देती हूँ। थोड़ा सा इस तरह से उलट पलट के सेक लेंगे तो कच्चापन दूर हो जाता है पराठे का। देखिए बहुत अच्छा बना हुआ है फ्रेंड। तो इस तरह से मैंने सारे पराठे बना लिए हैं जितना हमें चाहिए था। तो इधर देखिए फ्रेंड, मैंने आलू गोभी का भी सब्जी बनाया है कुकर में। बहुत टेस्टी सब्जी और पराठा दोनों बन के हमारा तैयार हो गया है। अगर आपको अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो देखिए हमारी थाली लग चुकी है फ्रेंड। तो इस तरह से आप लोग भी बनाइए। Thanks for.